हिंदी भाषी क्षेत्रों में राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, ये जो एक विशाल हिंदी भाषी पट्टी है, इसकी लोक परंपराओं में अर्थात बोलियों की परंपरा में अनेक चरित नायकों का जो जीवन है उसको गाथाओं के रूप में रचा गया है। यहाँ ध्यान देने की बात है कि लोक में देवताओं का सा सम्मान और पूजा के पात्र जो महान चरित्र माने गए, सबसे पहले तो वो इतिहास के ही एक पात्र थे, लेकिन एक महान उत्सर्ग के कारण, मूल्यवत्ता के कारण और लोक के कल्याण के लिए अपने जीवन का उत्सर्ग कर देने की महान घटना के कारण वे बहुत दिनों तक इतिहास की समय सीमा के भीतर नहीं रहते। इतिहास से वे एक चरित नायक में रूपांतरित होते हैं और कुछ समयों के बाद चरित नायक से एक लोक देवता की श्रेणी में सारे जनपद, लोकांचल और उस पूरे क्षेत्र में समादृत हो जाते हैं। अगर हम मध्य प्रदेश का ही उदाहरण लें तो लाला हरदौल की जो ख्याल गाथा गाई जाती है, वे सत्रहवीं शताब्दी के अंत के एक इतिहास पुरुष हैं जो एक चरित नायक में बदले और अंततः एक लोक देवता में। राजस्थान में ठीक इसी तरह से पाबू जी एक महान चरित्र हुए जिनके चरित्र को न केवल एक गाथा के रूप में रचा गया है बल्कि एक महान चित्र परंपरा के साथ भी जिनका जीवन जुड़ा हुआ है। हम उसे पाबू जी की पड़ कहते हैं। पड़ का अर्थ होता है चित्रित गाथा। चित्रित गाथा का जो रूप है वो बहुत कम लोक गाथाओं के साथ है। राजस्थान में तीन महान गाथाएं हैं, तीनों लोक चरित्रों की हैं और तीनों के जो पड़ हैं या एक तरह से उनके जीवन की प्रमुख घटनाओं का चित्रण है, वो सिर्फ वहां पर ही मिलता है। उनमें पाबू जी की पड़ सबसे पहले चित्रित की गई, देवनारायण जी की पड़ उसके बाद, और रामदेव जी जो चरित नायक हुए हैं उनकी पड़ जो है वो तीसरी महान चित्र परंपरा के रूप में भी राजस्थान में ही रची गई है। हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि पाबू जी की पड़ एक चित्रगाथा के रूप में एक विशेष समुदाय के लोग गाते हैं जिनको भोपा भोपी कहा जाता है। राजस्थान में ये पूरी की पूरी परंपरा आनुष्ठानिक है। मतलब पाबू जी की पड़ की गाथा भोपा भोपी से करवाने के लिए गांव के लोग इकट्ठा होकर मनौती मांगते हैं और मनौती के सिलसिले में इस गाथा को गाने के लिए भोपा भोपी को गांव में आमंत्रित किया जाता है। इसके साथ में रावण हत्ता नाम का एक लोकवाद्य बजाया जाता है जो सारंगी प्रकार का एक लोकवाद्य है। इसके साथ बहुत तरह की किंवदंतियां जुड़ी हुई हैं कि इसको आखिर रावण हत्ता क्यों कहा जाता है। ऐसी किंवदंतियों में रावण का नाम संबद्ध होने के कारण भी हो सकता है। एक मशहूर किंवदंती इस वाद्य के साथ ये जुड़ी कि रावण शिव की तपश्चर्या में उन्हें प्रसन्न करने के लिए जब अपने सारे साधन आजमा चुका और थक गया, तब भी शिव जो हैं वो उसकी साधना से प्रसन्न नहीं हुए। तब रावण ने अपने बाएं हाथ की एक नस को निकाल के एक वाद्य के तंतु की तरह इस्तेमाल करके उसको बजाया। बीस प्रकार की धुनें उसमें से निकाली जिससे शिव अतीव प्रसन्न हुए और उसके लिए इच्छित वरदान शिव ने दिए थे। तभी से इस वाद्य का नाम रावणहत्था पड़ा। ये जैसा पहले भी कहा था, सारंगी के लोक प्रकार का एक वाद्य है जिसको भोपा बजाता है। देवल चरणी जिन्होंने अपनी मशहूर घोड़ी पाबूजी के लिए दी थी, वो काछल, राजस्थान में काछल लोग कहलाते हैं। आप आश्चर्य करेंगे कि इस जाति की महिलाएं आज भी राजस्थान में काव्य सृजन करती हैं और उनकी बड़ी मान्यता है। तो उन्होंने पाबूजी को अपनी घोड़ी जो कि दिव्य शक्तियों से युक्त थी उसको देते हुए उनके हाथ पर नमक रख के एक शपथ ली थी पाबूजी से कि जब कभी मेरे गायों की कोई चोरी करे या उन पे आक्रमण करे या उनको हाँक ले जाए तो उनकी रक्षा का उत्तरदायित्व तो तुम्हारा होगा, इस शर्त पर मैं इस वीर घोड़ी के लिए तुम्हारे लिए देती हूं। और उनके हाथ पर नमक रखा था। नमक एक तरह की सौगंध के लिए भी रखा था और ऐसा कहते हुए उन्होंने कहा था, इसमें शाप भी जुड़ा हुआ है, अगर कभी मेरे गायों की रक्षा नहीं हो पाई और तुम इस शपथ को पूरा नहीं कर पाए तो तुम नमक की तरह ही एक दिन गल जाओगे। ये एक बहुत बड़ा लोक विश्वास लोक में राजस्थान में चलता है। पाबूजी का जन्म तेरह सौ तेरह विक्रम संवत में हुआ था और विधाता की ओर से उनको बड़ा छोटा जीवन मिला। कुल चौबीस वर्ष की आयु में उन्होंने अपने जीवन में जितने सारे महान कर्तव्य और चुनौतियां थीं उनका बड़ी वीरतापूर्वक मुकाबला किया था। देवल की गायों की चोरी खींची राजा ने की थी, जिसकी सूचना उन्हें मिली और उससे संघर्ष करते हुए भी गायों को वो मुक्त तो कराते हैं, लेकिन उनका उत्सर्ग भी उसी में हो जाता है। ये एक छोटा सा जीवन है, लेकिन सवाल छोटे जीवन का नहीं, छोटे जीवन में आप करते क्या हैं उस महानता का है। पाबूजी उसकी साक्षात मिसाल हैं। ये गाथा जो है ये एक महान साहित्य परंपरा है, एक गायन परंपरा होने की वजह से एक महान संगीत परंपरा है और चित्रित कथा होने की वजह से एक महान चित्र परंपरा भी है। इस धरती पर ऐसी किसी चरित नायक की गाथा को और नहीं जानता राजस्थान के अलावा, जो एक ही साथ पाठ का विषय हो, गायन का विषय हो और चित्र का विषय हो। लेकिन इसके भी आगे बढ़ के आनुष्ठानिक मनौती पूरी करने के बाद जब इस गाथा का गायन होता है तो ये गाथा जो है एक लोक आस्था का रूप ले लेती है, जो इतनी बड़ी है कि उसमें लोक के आध्यात्म के सारे तत्व समाये हुए हैं। बरसों तक बहुत पवित्रता के साथ इस पड़ को भोपा अपने पास रखता है, उसका पूजन करता है, वो स्वच्छ स्थान पर रखी जाती है और जब ये कपड़े पे चित्रित पट बहुत पुरानी हो जाती है तो इसका विसर्जन करने के लिए पुष्कर में इसको ले जाया जाता है। वहां सवा मन आटे की एक प्रसादी बनाई जाती है, तब कहीं जाके इस पड़ को वहां के ब्रह्मताल में विसर्जित करके भोपा नई पड़ को चित्रित करवाने के लिए चित्रकारों के पास जाते हैं। तो कहने का मतलब है कि गांव में उसका मनौती पूर्वक अनुष्ठान करते हुए गायन सुनना भी अपने आप में एक महान आध्यात्मिक अनुभव है। पाबू जी की चित्रित गाथा को गाना भी दरअसल मनौती की रक्षा के लिए एक महान आध्यात्मिक गायन परंपरा की आस्था है और इस आस्था की रक्षा हर हालत में पवित्रता पूर्वक भोपा करता है। ये जो पट है ये चितरंजनी ही नहीं है, दरअसल ये देवत्व का साक्षात प्रतीक है। उसमें देववास माना जाता है। तभी उसकी पवित्रता की रक्षा के लिए घर में भी विशेष प्रयत्न किए जाते हैं और जब उसकी आयु पूरी हो जाती है तो उसको पुष्कर के ब्रह्मताल में विसर्जित भी अनुष्ठान पूर्वक ही किया जाता है। ऐसा संसार में और कहाँ है। पाबू जी के रूप में राजस्थान ने पूरी दुनिया को महान चरित के गायन की परंपरा के साथ साथ एक महान चित्र परंपरा का उपहार भी दिया है। और आश्चर्य की बात यह है, एक ऐसा वाद्य जो संभवतः राजस्थानी लोक परंपरा में इस गाथा के गायन के पहले कभी नहीं था, वो शामिल हुआ। आज रावण हत्ता एक सुपरिचित लोकवाद्य में बदल चुका है। इसका संगीत परंपरा के रूप में, कथा परंपरा के रूप में और आनुष्ठानिक चित्रकर्म की परंपरा के रूप में तीन स्तरों पर अलग से अध्ययन होना चाहिए, क्योंकि ये तीनों ही विषय लोगों के लिए साक्षात आध्यात्मिक आनंद है।